आपका लाडला आपकी आँखों का तारा जीवन के पहले साल में वह बहुत ही तेजी से बढ़ता है उसका वजन तीन गुना बढ़ता है उसके दिमाग भी हर रोज एक प्रतिशत से बढ़ता है इतनी तेजी से बढ़ते शरीर को थोड़ा आराम और शांती की जरूरत होती है अपने लाडले को रिलांक्स करने में मददगार साबित होती है मालिश आपका स्पर्श आपकी बच्चे के विकास और चेतना को प्रेरित करता है और इससे आपको अपने बच्चे के साथ समय बिताने का मौका भी मिलता है मालिश के लिए अच्छा समय होता है दो फीट्स के बीच का समय जब बच्चा ज्यादा भूका नहीं होता और उसका पेट बहुत ज्यादा भरा भी नहीं होता उसके सोने के पहले मालिश करना टालिए बिना पेट्रोलियम या मिनरल्स वाला बेबी ओईल चुने प्राकरतिक स्त्रोतों से पाए गए घटकों से बना बेबी ओईल आपके लाडले की तवचा के लिए सबसे अच्छा होता है अपने हाथ में थोड़ा ओईल लेकर अपनी हटेलिया साथ में मलिये इससे तेल कुनकुना हो जाता है हलके हाथों से यहाँ तेल अपने बच्चे के शरीर के बीच वाले हिस्से से बाहर की ओर जाते हुए उसकी तवचा पर मलें शुरुआत उसके पैरों से करे पैर के उपरी हिस्से से पाउं की ओर जाए और फिर उसके कंधों से लेकर हथेलियों की ओर धीरे से उसकी च्छाती और पेट की तरफ पड़े हलके से अपनी हथेलिया उसके शरीर पर रखकर धीरे से बाहर की ओर मलें दिल के आकार में उन्हें घुमा कर फिर से बीच में लाएं जब तक आपके बच्चे को इसमें मज़ा आ रहा है तब तक मालिश करते रहें मालिश का समय होता है रिलाक्स करने का और आपस में मेल जोल बढ़ाने का पूरे समय उसके साथ बाते करते रहें और खेलती रहें आपका मुरुदु मुलायम्स पर उसी रुलाक्स करने में साहता करेगा और शारीरी मजबूती और आत्मविश्वास देगा अंत में उसे उसके पेट पर लिटाएं और उसकी पीट पर मालिश करें कंधों से कूल हो तक गुलाकार धंग से मले आपके बच्चे को नियमित्ता पसंद आएगी इसलिए हर मालिश को एक ही प्रकार से खत्म करें जिससे उसे पता चल जाएगा कि अब मालिश खत्म हिमालिया का बेबी मसाज ओईल में है ओलिव ओईल और विंटर चरी के प्राकृतिक गुण जो आपके बच्चे की तवचा का पोशन और रक्षा करें और उसे मुलायम रखें